Hello friends, welcome back to my channel civil users. दोस्तों आज की ये वीडियो वास्तुशास्त्र सीरीज़ की Part-2 वीडियो है। और दोस्तों जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। क्यों? क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना घर बनाते वक्त वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग कौन सी चीज़ को किस दिशा में बनाओगे। जैसे कि अगर बात करें कि आप अपने घर के गेट को, मेन गेट को किस दिशा में लगाओगे, या फिर डोर की ओपनिंग के बारे में बात करें कि आपके घर के डोर अंदर की तरफ खुलने चाहिए, बाहर की तरफ खुलने चाहिए, या फिर सीढ़ियाँ किस दिशा में आनी चाहिए, किस तरह से बननी चाहिए, बेडरूम, पूजा घर, टेम्पल आपका किस दिशा में होना चाहिए, आपकी रसोई, रसोई की स्लैब और गैस सिंक ये आपकी किस दिशा में होनी चाहिए, toilet, toilet seat, wash basin, submersible point, septic tank, ये सब चीज़ें किस दिशा में होनी चाहिए। और वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग आपके घर का सबसे हैवी, सबसे भारी कोण कौन सा होता है और स्टोर रूम आपका किस दिशा में आना चाहिए वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों इन सभी क्वेश्चंस के बारे में, इन सभी बेसिक नॉलेज के बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा, ताकि आप अपने घर का कंस्ट्रक्शन करते वक्त या फिर आप अपने हाउस की planning करते वक्त, अगर आप एक सिविल इंजीनियर, डिज़ाइन इंजीनियर हो तो आपको house planning करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग अब आसानी से planning कर सकते हो, अपने घर को आसानी से बना सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स। और दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा कि मैंने आपको पिछली Part-1 वीडियो में वास्तुशास्त्र के बेसिक के बारे में बताया था कि एक्चुअल में वास्तु और वास्तुशास्त्र का मतलब क्या होता है और हमारी दिशाएं कितनी होती हैं, या फिर वास्तुशास्त्र में कितने कोण होते हैं, कोण का मतलब क्या होता है और कैसे पता करें कि हमारा जो घर है उसकी दिशा कौन सी है। तो फ्रेंड्स मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस Part-2 वीडियो को देखने से पहले आप पहले Part-1 वीडियो देखें, यानी कि वास्तुशास्त्र के बारे में अच्छे से समझ लें कि वास्तुशास्त्र होता क्या है, दिशाएं क्या होती है, कोण क्या होते हैं। वास्तुशास्त्र के कोण बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऊपर आई बटन पे क्लिक करके भी आप इस वीडियो को चेक कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप इस स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में वास्तुशास्त्र को कुछ इस तरह से समझाया था, जैसा कि वास्तुशास्त्र के कितने कोण होते हैं, कितनी दिशाएं उपदिशाएं होती हैं, या फिर कौन सा स्थान किस देव का होता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक पॉइंट बताना चाहूँगा कि अगर आप अपने घर को वास्तुशास्त्र के अनुसार बनाना चाहते हो तो फ्रेंड्स आपका यहाँ पे वास्तुशास्त्र को समझना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर आपको अभी भी ये वास्तुशास्त्र की लैंग्वेज नहीं समझ में आई है कि किस तरह से आप वास्तुशास्त्र को याद रख सकते हो, आपके लिए एक बहुत ही सिंपल और आसान भाषा में एक वास्तुशास्त्र का एक और डिजाइन बनाया है ताकि आप वास्तुशास्त्र को अच्छे से समझ सको और अच्छे से याद रख सको। तो चलिए फ्रेंड्स अभी मैं आपको समझाता हूं कि किस तरह से आप वास्तुशास्त्र को याद रख सकते हो। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि वास्तुशास्त्र को आसान भाषा में समझने के लिए मैंने आपके लिए यहाँ पे एक छोटा सा डिजाइन बनाया है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी मैं इस डिजाइन को आपको समझाता हूँ। दोस्तों जैसा कि मैं आपको अपनी पिछली वीडियो में बता चुका हूं कि वास्तुशास्त्र के बेसिकली चार कोण होते हैं, आग्नेय कॉर्नर, ईशान कॉर्नर, वायव्य कॉर्नर और नैऋत्य कॉर्नर। आप इन कोण को अगर इस तरह से नहीं याद रख पा रहे हैं तो आप इस तरह से भी रख सकते हैं कि जो आपका आग्नेय कॉर्नर होता है वो बेसिकली आग का कोण होता है। ठीक है, उसके बाद जो ईशान कोण होता है वो आपका वाटर का कॉर्नर यानी कि पानी का कोण होता है।
वायव्य कोण जो होता है वो आपका हवा का कॉर्नर होता है और जो नैऋत्य कॉर्नर होता है वो बेसिकली आपका पृथ्वी का कॉर्नर होता है, ठीक है। और जो आपका ब्रह्म स्थान होता है यानी कि जो आपका सेंटर होता है, आपके घर का सेंटर, वो बेसिकली स्पेस होता है, ओपन स्पेस होता है। यानी कि जब आप अपना घर बना रहे हो तो यहाँ पे आपको कुछ भी कंस्ट्रक्शन नहीं करना, ये बेसिकली आपकी लॉबी होती है, यानी कि खुला हॉल होता है। तो फ्रेंड्स अभी आप वास्तुशास्त्र को इस तरह से याद रख सकते हो कि हमारे जो वास्तुशास्त्र के कोण होते हैं वो बेसिकली आग, पानी, हवा और वायु के कोण होते हैं और बीच का जो स्थान होता है वो बेसिकली ओपन स्पेस होता है। इस आसान भाषा में आप वास्तुशास्त्र को याद रख सकते हो। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट और बताना चाहूंगा जो बेसिकली आपके माइंड में भी जरूर आ रहा होगा कि वास्तुशास्त्र में सिर्फ पांच ऑप्शन ही क्यों दिए गए हैं, आग, पानी, हवा, पृथ्वी और स्पेस। यानी कि समझने वाला पॉइंट ये है कि वास्तुशास्त्र में छह विकल्प, सात विकल्प, आठ विकल्प भी हो सकते थे या फिर चार विकल्प हो सकते थे, बट यहाँ पे वास्तुशास्त्र में सिर्फ पांच ही ऑप्शंस दिए गए हैं। ऐसा क्यों? देखिए मैं यहाँ पे समझिए, जैसा कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि everything in nature is made up of five basic element, मतलब कि हमारी जो प्रकृति है, नेचर है, उसके जितने भी एलिमेंट्स हैं, जितनी भी चीजें हैं, वो बेसिकली फाइव बेसिक एलिमेंट से मिलकर बनी है, पांच तत्वों से मिलकर बनी है। कौन कौन से हैं? आग, हवा, पानी, धरती और आकाश से मिलकर बनी है। फ्रेंड्स आप अपना ही एग्जांपल ले लीजिए कि क्या हम इन पांचों एलिमेंट्स के बगैर रह सकते हैं? नहीं रह सकते ना। तो सेम टू सेम जो वास्तुशास्त्र है वो भी इन्हीं पांच एलिमेंट से मिलकर बना है, यानी कि इन्हीं पांच एलिमेंट्स के ऊपर वास्तुशास्त्र डिपेंड करता है और हम भी इन्हीं पांच ऑप्शंस के ऊपर डिपेंड करते हैं। इन ऑप्शंस के बगैर, इन बेसिक एलिमेंट्स के बगैर हम भी नहीं रह सकते। तो कहने का मतलब ये है कि वास्तुशास्त्र और ह्यूमन बीइंग यानी कि हम एक दूसरे से आपस में रिलेट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अभी समझते हैं कि घर बनाते वक्त कौन सी दिशा किसकी होनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, सबसे फर्स्ट पॉइंट के बारे में बात करेंगे, एंट्रेंस और मेन गेट ऑफ हाउसेज। मतलब कि जो भी आपका घर है उस घर का मेन गेट एंट्री किस दिशा में होनी चाहिए। देखिए सबसे पहला पॉइंट कहता है कि अगर आपका घर ईस्ट और नॉर्थ फेसिंग है, मतलब कि पूरब या फिर उत्तर की दिशा में है, तो आपके घर का main gate north east direction में आएगा, यानी कि उत्तर और पूरब दिशा में आएगा, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो इस प्लान में, सपोज कीजिए कि आपके पास कोई एक प्लॉट है पचास बाई पचास का, तो उस प्लॉट का दिशा जो है वो बेसिकली ईस्ट दिशा है, ठीक है, यानी कि पूरब की दिशा है, तो आपके घर का जो मेन गेट होगा वो बेसिकली इस डायरेक्शन में लगेगा यहाँ पे, ठीक है। लेकिन अगर आपका घर जो है वो इस दिशा में है, नॉर्थ की दिशा में है, तो आपके घर का जो मेन गेट है वो बेसिकली इस दिशा में लगेगा यहाँ पे, ठीक है फ्रेंड्स। ये दिशा बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है आपके मेन गेट के लिए, ठीक है। लेकिन अगर आपके घर की दिशा वेस्ट है, यानी कि पश्चिम दिशा है आपके घर की, तो आपके घर का जो मेन गेट होगा वो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में लगेगा, यानी कि उत्तर और पश्चिम दिशा में लगेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो आपके घर का वेस्ट फेसिंग है, यहाँ पे ये वेस्ट फेसिंग है, तो आपके घर का मेन गेट इस दिशा में आएगा यहाँ पे, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद अगर आपका घर साउथ फेसिंग है, दक्षिण दिशा में है, तो आपका घर का मेन गेट आएगा साउथ ईस्ट डायरेक्शन में, यानी कि इस दिशा में आपका यहाँ पे गेट आएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो कौन से कोण में आएगा, अग्नि कोण में यहाँ पे आएगा। और अगर मेन गेट के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स मेन गेट जो है should not be in centre, यानी कि आपका घर का मेन गेट आपके घर के सेंटर में नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर आप अपने घर का मेन गेट सेंटर में ही लगाना चाहते हो तो फ्रेंड्स आप अपने घर के मेन गेट को थोड़ा सा इधर उधर भी खिसका सकते हो, उसके बाद लगा सकते हो, यानी कि दो तीन इंच राइट साइड में कर लीजिए या फिर दो तीन इंच लेफ्ट साइड में कर लीजिए। इस तरह से आप अपने घर का मेन गेट लगा सकते हो, बट सेंटर में नहीं लगाना है, ठीक है फ्रेंड्स। और सेकंड पॉइंट के बारे में बात करेंगे डोर ओपनिंग के बारे में। डोर ओपनिंग जो होनी चाहिए आपके घर की इनवर्ट्स होनी चाहिए और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होनी चाहिए। मतलब क्या है कि आपके घर के दरवाजे हमेशा अंदर की तरफ खुलने चाहिए, ना कि बाहर की तरफ। और जो आपके दरवाजे खुलने चाहिए वो बेसिकली क्लॉकवाइज डायरेक्शन में खुलने चाहिए। क्लॉकवाइज डायरेक्शन कौन सी होती है? जिस दिशा में आपकी घड़ी घूमती है उस दिशा के अकॉर्डिंग आपके घर के दरवाजे अंदर की साइड खुलने चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करेंगे स्टेयरकेस डायरेक्शन के बारे में, मतलब कि घर बनाते वक्त हमारी सीढ़ियों की दिशा कौन सी और कैसी होनी चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट कहता है कि staircase direction should be construct from north to south, मतलब कि सीढ़ियों की दिशा जो बनी हुई होनी चाहिए वो उत्तर दिशा से स्टार्ट होके साउथ दिशा में खत्म होनी चाहिए। जैसा आप यहाँ पे भी देख सकते हो इस प्लान में मैंने बनाया हुआ है, आपकी सीढ़ियां इस तरह से नॉर्थ से स्टार्ट होके आपकी साउथ दिशा में खत्म होनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। सेकंड पॉइंट के बारे में बात करेंगे। सेकंड पॉइंट कहता है staircase always must be in clockwise direction, मतलब कि आपकी जो सीढ़ियां हैं वो हमेशा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमनी चाहिए। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन वो होती है जिस तरह से आपकी घड़ी की सुई घूमती है। आप इस तरह से यहाँ पे चढ़ोगे नॉर्थ से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और साउथ पे फिनिश हो गए। उसके बाद अगर एंटी क्लॉकवाइज की बात करें तो आप सीढ़ियों पे उल्टा इस तरह से चढ़ोगे, ठीक है। अगर आप घड़ी की सुई को उल्टा घुमाओगे तो वो आपकी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगी। अब यहाँ पे थर्ड पॉइंट जो कहता है स्टेयरकेस के बारे में वो है U shape staircase is very good for house construction as per vastu, मतलब कि वास्तुशास्त्र के हिसाब से अगर आप अपने घर में यू शेप की सीढ़ियां बनाते हो तो आपके घर के लिए वो बहुत ही ज्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करेंगे बेडरूम के बारे में। देखिए south west corner is best for bedroom, master bedroom in houses, मतलब कि साउथ वेस्ट कॉर्नर जो होता है, दक्षिण और पश्चिम कॉर्नर जो होता है बेडरूम के लिए वो बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है। कौन सा कॉर्नर? ये वाला नृत्य कॉर्नर जो है ये आपका बहुत ही अच्छा होता है बेडरूम के लिए। उसके बाद पूजा घर के बारे में बात करेंगे तो north east corner is reserved for puja घर, मतलब कि नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर जो होता है वो पूजा घर के लिए रिजर्व्ड होता है, फिक्स्ड होता है। ये वाला कॉर्नर जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर, यानी कि उत्तर और पूरब कोण ये फिक्स होता है, ईशान कोण फिक्स होता है पूजा घर के लिए। इस कोण के अलावा पूजा घर और किसी भी कोण में नहीं बनाया जा सकता फ्रेंड्स, ये आप याद रख लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करेंगे किचन के बारे में कि घर बनाते वक्त जो आपकी रसोई है वो किस दिशा में आनी चाहिए। देखिए south east corner is reserved for kitchen, मतलब कि किचन डिजाइन करते वक्त आपका जो दक्षिण और पूरब कोण है वो बेसिकली किचन के लिए फिक्स होता है। किचन जो आपकी इस दिशा में आनी चाहिए आग्नेय कोण में, ये इसके अलावा रसोई आपकी किसी और कोण में नहीं बनाई जाती है। और अभी बात करेंगे किचन स्लैब के बारे में कि किचन बनाते वक्त आपकी किचन स्लैब किस दिशा की ओर डलनी चाहिए। देखिए North east direction is best for kitchen slab. जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आप किचन बनाओगे, ठीक है, तो आपकी जो स्लैब डलनी चाहिए, एक तो स्लैब पूरब दिशा की ओर डाल लीजिए और एक ऐसे उत्तर दिशा की ओर डाल लीजिए, तो आपकी ये किचन की स्लैब बहुत ही अच्छी रहेगी। या फिर अगर आपकी स्लैब इस तरह से नहीं डल रही है तो आप एक काम कीजिए, आप अपनी स्लैब को एक दिशा की ओर तो जरूर डालिए, या तो आप पूरब की ओर डालिए या फिर आप उत्तर की ओर डालिए, ठीक है। आप ऐसे भी डाल सकते हो कि आपकी एक तो स्लैब यहाँ जाए पूरब दिशा की ओर और एक स्लैब आ जाए उत्तर दक्षिण दिशा की ओर, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे कि आपके रसोई में गैस या फिर स्टोव कहाँ पे आना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप समझ सकते हो कि north east direction is also best for placement of gas and stove, मतलब कि उत्तर और पूरब दिशा जो है वो आपकी गैस और स्टोव के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? यहाँ पे देखिए समझिए कि वास्तुशास्त्र ये कहता है कि अगर आपकी गैस ये पूरब दिशा की ओर या फिर उत्तर दिशा की ओर होनी चाहिए तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। जब लेडीज़ घर में खाना बनाती है रसोई में, तो लेडीज़ का फेस जो है वो बेसिकली पूरब दिशा की ओर या फिर उत्तर दिशा की ओर ही होना चाहिए, तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे सिंक की। तो देखिए फ्रेंड्स, सिंक जो है वो basically north and east direction में ही आनी चाहिए, ठीक है। नॉर्थ और ईस्ट डायरेक्शन में क्यों आनी चाहिए आप ये भी समझ सकते हो, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखिए नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन जो है ये आपकी ये वाली नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन है जो बेसिकली वाटर की डायरेक्शन है। तो आप ये भी समझ सकते हो कि नो सिंक में हम वाटर का ही काम करेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है जो भी आपकी सिंक आएगी वो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन की ओर लगनी चाहिए आपके किचन में। और आप यहाँ पे एक और पॉइंट देख सकते हो कि sink should not be placed near by gas stove because fire and water are opposite to each other. मतलब क्या है कि जो आपकी सिंक है वो गैस या फिर स्टोव के पास नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि आग और पानी एक दूसरे के अपोजिट हैं, यानी कि एक दूसरे के उल्टे हैं, कभी भी आग और पानी का संबंध नहीं होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी नेक्स्ट बात करेंगे टॉयलेट के बारे में कि टॉयलेट बनाते वक्त टॉयलेट की दिशा कौन सी होनी चाहिए। तो देखिए friends, north west corner is best for toilet की अगर आपका टॉयलेट नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में बन रहा है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। कौन सा डायरेक्शन यहाँ पे आप देख सकते हो, ये आपका नॉर्थ वेस्ट कोण है, यानी कि वायव्य कोण, यानी कि हवा का कोण है। तो इस दिशा में आपका टॉयलेट बन रहा है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अगर टॉयलेट सीट की बात करें तो toilet seat should be placed from north to south और साउथ टू नॉर्थ डायरेक्शन, यानी कि हमारी जो टॉयलेट की सीट है वो उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की ओर और दक्षिण दिशा से उत्तर दिशा की ओर होनी चाहिए। कहने का मतलब क्या है कि सब आप इस तरह से समझ सकते हो कि जब आप टॉयलेट में बैठे हो तो आपका फेस उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए या फिर दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए। कभी भी पूरब और पश्चिम दिशा की ओर आपका फेस नहीं होना चाहिए टॉयलेट में। उसके बाद वॉश बेसिन की बात करेंगे तो वॉश बेसिन जो है आपकी north east corner is the best placement for wash basin या फिर बाथ टब। बाथ टब के लिए या फिर वॉश बेसिन के लिए नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर, ये वाला कॉर्नर, ईशान कॉर्नर, ये आपका बेस्ट है। क्योंकि फ्रेंड्स आप यहाँ से इस तरह से भी समझ सकते हो कि वॉश बेसिन और बाथ टब बेसिकली वाटर के लिए यूज किए जाते हैं, तो वाटर वाला पॉइंट तो वाटर वाले ऑप्शन में ही आएगा, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें सबमर्सिबल पॉइंट की, तो आप यहाँ पे देख सकते हो north east corner is best for submersible point, water point, well and borewell point, यानी कि वाटर वाला पॉइंट तो वाटर के कोण में ही आएगा, आग वाले कोण में तो नहीं आएगा, ना ही हवा के और ना ही पृथ्वी के कोण में आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी हम यहाँ पे आसानी से याद रख सकते हैं कि wash basin, submersible, bath tub ये हमारे पानी वाले पॉइंट है, तो पानी वाले कॉर्नर में आएंगे, यानी कि कहाँ पे, ईशान कॉर्नर में आएंगे, ठीक है। और अगर यहाँ पे हम आग की बात करें, जैसे कि आग वाले पॉइंट होते हैं, जैसे कि रसोई में गैस हो गई, तो उसमें आप यहाँ पे समझ सकते हो कि गैस वाला काम किस में होता है, रसोई में होता है। तो रसोई आपकी कौन से कॉर्नर में आनी चाहिए, अग्नेय कॉर्नर में। तो अग्नेय कोण कौन सा होता है, साउथ ईस्ट वाला कॉर्नर जो होता है वो अग्नेय कोण होता है, ठीक है फ्रेंड्स। इस तरह से आप वास्तुशास्त्र के कुछ पॉइंट्स को याद रख सकते हो ईजी टिप्स में। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी नेक्स्ट बात करेंगे सेप्टिक टैंक के बारे में कि सेप्टिक टैंक की दिशा कौन सी होनी चाहिए। देखिए फर्स्ट पॉइंट आता है north west corner is best for septic tank, मतलब कि जो आपका उत्तर और पश्चिम कॉर्नर होता है, ये वाला कॉर्नर जो होता है वायव्य कॉर्नर, ये बेस्ट होता है सेप्टिक टैंक के लिए। और सेकंड पॉइंट कहता है septic tank always constructed under ground level, मतलब कि सेप्टिक टैंक हमेशा ग्राउंड लेवल के नीचे ही बना हुआ होना चाहिए। उसके बाद थर्ड पॉइंट कहता है septic tank should not be constructed in the centre of houses, मतलब कि सेप्टिक टैंक कभी भी आपके घर के सेंटर में यहाँ पे नहीं बना हुआ होना चाहिए, क्योंकि ये ब्रह्म स्थान होता है, लोबी का स्थान होता है, यहाँ पे हवन वगैरह के लिए जो आपकी लोबी यूज की जाती है, तो यहाँ पे कभी भी आपका सेप्टिक टैंक नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जो फोर्थ पॉइंट कहता है कि septic tank should not be construct under bedroom और किचन। फ्रेंड्स ये याद रखिए, कभी भी आपका सेप्टिक टैंक बेडरूम और किचन के नीचे नहीं बनना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करेंगे heavy corner in house as per vastu, मतलब कि हमारे घर का सबसे भारी कोण कौन सा होता है। तो देखिए friends, south west corner is the heaviest corner in the house as per vastu, मतलब कि जो भी आपका ये साउथ वेस्ट कॉर्नर होता है, नैऋत्य कॉर्नर, ये सबसे ज़्यादा भारी होता है आपके घर में। फ्रेंड्स अगर आप इस तरह से नहीं समझ सकते हो तो आप अपने आप भी यहाँ पे समझ सकते हो कि इन पांचों ऑप्शन में सबसे हैवी कौन सा है। आग हैवी है, पानी, हवा, पृथ्वी या फिर स्पेस। ऑब्वियस सी बात है कि पृथ्वी जो है, अर्थ जो है वो बहुत ही ज़्यादा हैवी है, तो इसीलिए जो हमारा हैवी कॉर्नर है वो साउथ वेस्ट है, जो कि नैऋत्य कॉर्नर है। इसीलिए friends store room should be placed in south west corner, मतलब कि जो भी स्टोर रूम आएगा, यानी कि जितनी भी हम हैवी चीज़ रखते हैं अपने स्टोर रूम में रखते हैं, तो स्टोर रूम ऑब्वियस सी बात है साउथ वेस्ट कॉर्नर यानी कि नैऋत्य कॉर्नर में आना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये तो थे कुछ बेसिक और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वास्तुशास्त्र के कि किस तरह से आप अपने घर को वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग बना सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, और फ्रेंड्स आई होप कि अभी आपकी सभी प्रॉब्लम्स क्लियर हो गई होगी। और फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो और कमेंट भी करो, और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो इस वीडियो को, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि फ्रेंड्स ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगी है इस वीडियो को बनाने में। और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.